तो हम आपको बताते हैं के वजन बढ़ाने का क्या तरीका हो सकता है एक यह तरीका खाओ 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 ढौरिय तरी की आखने धिनधने का थे बढ़ाने के लिए इन एक लोग resultsra आप लोग को खाने लगते हैं, लेकिन कलिस्ट्रॉल का ख्याल रखें, और वे प्रोटीन खुदारा ना ले, अगर आप वे प्रोटीन की तरफ जाते हैं, मुटापर के लिए, वे प्रोटीन जो अंडों से बनावा होते हैं, जिसे हमारे पहलवान किते सारे पिछले दिनों जाया हो गए, आर्टिफिशल चीजें जो हैं, वो बिल्कुल बीन आलें, आप उन शायद उन खुछ नसीबों में से जिनके फैट्स जो हैं, जो कार्ब्स जो हैं, वो फैट्स में तबदील नहीं होते हैं, लेकिन आप थोड़ी से हल्थ चाहती हैं, तो शकरकंदी आती है उसकी खीर बनाके खाएं, अलीव की खीर बनाके खाएं, बहुत आसान है, आपने शकरकंदी का अबाल लिया, आप दूद में बदाम, पिस्ते, काजु, काजु बहुत अच्छा होता है, जिनको वेट अपना बढ़ाना होता है, तो मनके, किशमिश, इन सब का अपने ब्ले तो उसे इंशालला आपका वेट आप हेल्दी नजर आएंगे मैंने भी जब मैं भी बहुत यांग थी तो मुझे भी लगता था मेरा भी वजन नहीं बढ़ता था वजन नहीं मुझे भी बड़ा अच्छ लगता था तुर अधरा भर आद्मिया देसी घी सुबस्पर नाश्ते में कहते थे रोटी पे आप देसी घी लगा के खाएं तो भी आपका वजन बढ़ता अगर गाई का हो तो अगर बैस का हो तो बढ़ाएगा तो बैस का है तो बढ़ाएगा उसमें चिकनाहट इतनी होती के कलिस्ट्रॉल इसलिए मैंने इस बच किस्ट्रोल हाई नहीं हो साइगा तो इस चीज अपनी सेहत का ख्याल रखे एक तो शकर मैं कंदी की की खाएं आलो की खाएं जैसे सागुदाना और चावल जो है इन दोनों को आप मतलब किसका पौडर बना के रखें ठीक है आप ये इस्तेमाल करें इस आपके पुडर मतल करता है जो हम आम आलो हैं वो नहीं आलो के चिप्स भी बहुत अच्छी होते हैं वहां आप वो उसका इस्तेमाल करें केले जो है वो फिर आपको छे अदद खाने होंगे एक दिन में एक दिन में शेक बना के खाएंगी तो उसमें आपने साथ खजूरे और छे के लिए एक है यह जो आप किष्डी बनाते हैं उसमें कहले को और ना मक्षन को मैश कर किता है उसे यकीन वेड बढ़ता है पर को सी कहां तक पाहरा है जीव सी बाते कुछ लूब वजन कम करने की बाते करते कुछ वजन वजन का वजन नहीं बदान किसी हाल में खुष नहीं है अच्छ यह जो आप टीज़ करेंगे और अब मैं थोड़ा सा जाए नहीं है वही काफी है बस बिलकुल वही काफी दिए को सेरी के टाइम पर इस टाइप लिए जरा सी अच्छी लगए बढ़िए चले अम एक बेक के रूख ए रूपर आप एंगे तो हमारा हरा मेरा मेरा मसाला चि खुशामदीद रमजान इश्क है सहरी ट्रांस्ट्विशन में घरों में इहतमाम चला होगा सहरी को और आप लोग जरूर खापका रहे होंगे और कोशिश करेंगे कि अपने अहले खाना को सहत के साथ पूरा रमाहे रमजान में अच्छी अच्छी सहरी और अफ़तार करा स विदीट पेस्ट आपने इसे परशार करेंगे ने सागुदारा की की चल रही है और उसकी थी रेसीपी जल्दी से हमें बता दे तो शेफ समीना बेट आपनीया चेजी ऑचाह इसमें ने सागुदाना की जो थी वामने उसको हमने पहले पानी में पका लिया ठीकिन ने पान नहीं क्योंब कर दो गुद्शानी नहीं नहीं है विछ वाया है अभी देखेंड कि अप ताज़ा आम डाले के लिए बाट लिए पिले करेंगे तो इसके कलर में हम एड़ करेंगे जरा सा रेट फूट कर पानी में डिजॉल्फ करके आप डालीगा ठीक है लाइट पिंक कलर जो है इसका आजए बस देगे आगे में सब्सक्राइब करेंगी और थंडा करके हमें अच्छी फूट मेरे पास यहां पर रखे में मैं स कलर चेक करा देती है यह देखिए लाइट पिंक कलर जिका आगे ठीक है यह पिंक कलर आगे और अब इसको मैं सर्फ करूंगी फूट के साथ ना अजकर जो मौजू है वो तकबर के हवाले से था और अल्लह ताला कुछ सक्त नापसंद जो चंद आदते रवये हैं तकबर उ नमरूद और तकबर इस तरह के लोगों की बिरास है जिन्हों ने के हमेशा जुटलाया जिन्हों ने के हमेशा अपनी खुद पसंदी में हक को कबूल करने से इंकार किया तो आज हमने इसी बारे में और इसी हवाले से गुफ्तबू करनी है मेरे स्कॉलर्स मेरे साथ मौज दॉक्र जाहिद अलीज जाहिदी ने मुझे आज यहां पर जोइन किया बहुत शुक्रिए रॉक्साब तर्श्रीफ लाने का और तकबर के हवाले से बात्चीत है आज आज आप इस्लामिक लर्निंग डिपार्टमेंट के चेर्मेन है और आप भी 1993 से शुबह दर्स तर्दरी से वाबस्ता है और मौलाना आजाद जमील आप मार्क स्कॉलर है और इसके साथ साथ मुख्तम दारुत तालीम है अचा मैंने जो सुना कोई तकबर पे आप कैसे इस गुफ्तगू का आगास करना चाहिए तकबर होता क्या है चीज़ क्या है जिसको लिए तकबर है और ये न आपसा है तकबर बुनियाद है किबर से किबर इंसान के अंदर बढ़ाई का आ जाना और खुद पसंदी का आ जाना अना परस्ती की जैसे हो एक मशूर शेयर है के अना परस्ती के जंग में अक्सर जुदाई जीत जाती है तो इस सुरत हाल में जहां किबर आता है और किबर की मुक्तलिफ शकले हैं माल का भी किबर है अदिश में आता है ना पतना माल का भी ये भी किबर है माल से हुसन से जाओ जलाल से अकट से खांदान से और और अधे से ये सदर है ये वजीर है ये प्राइम मिनिस्टर है ये ये चीज़े इसके साथ गौड्स चलते हैं ये चीज़े किबर पैदा कर देती है अजरत अमर रदी ल्लाह टाला अन्हो चलते चलते जब बैतल मकदस फता हुआ तो रास्ते में चलते हुए उन्होंने लिबू आए डॉक्टर साब तो उन्हों गुलाम ने रसी पकड़ी है बादशा बादशाने रसी पकड़ी है गुलाम उंड पर है तो लोगों ने कह ये बात तो समझमें नहीं आती अब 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 उबैदा बिन जर्राह बड़े सहाबी हैं वो आये कहलेंगे हुजूर आपकी खिदमत में रिक्वेस्ट एक तरहास पेश करते हैं ये आपने जू किया है अच्छा है लेकिन हम आपके लिए आरबी नसल को गोड़ा लेके आए हैं आप पेहने आप उस पे बेटें और आपके लिए लिबास हम लाएं अच्छा लिबास इसलाम में मना नहीं है मना कोई नहीं है अच्छा लिबास असी सवारी एक दफ़ा आप सब्सक्राइब ने एक एक कपड़ा पेना एक लिबास जिसकी कीमत 27 उंट थी अच्छा लेकिन आपने पेना और उतार दिया पेना उतार दिया लेकिन अब अमर बिन खताब उन्होंने ये जोड़ा पेना और गोड़े पेस सवार हुए थोड़े थोड़े आगे यूं धीरे दीरे चलते ही चलते चलते उन्होंने नहीं कहो हुए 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 वापस लो और मेरा वो मेरा जो उंट है उसको वापस लो फिर इस साल में फत्व हो लग बात है लेकिन ये किबर की बुनियाद यहां बनती है जब ऐसे मौक्षे आते है इसलिए तक है कर के अपने नियत को बार बार टॉटन ना बार बार टटोलना और एक आपकी बात मैं काट रहूं इस सीज में ये जो किबर है ये जिसे इबलीस से शुरू हुआ इबलीस ये असल में शुरू होता है नफस नफस गवारा नहीं करता नफस नफस किबरियाई में मबतला कर देता है जो नफस है ये किबरिया इमून आप बेहतर हैं पिछले कोमे का आपने जिकर गिये पिछले कोमे केने लगी हैहात हैहात लिमा तुवाइदून इन्ही इल्ला हयातन अद्दुनिया नमूत वनह्या वमा नह्नी में मबवूतीन ये सब जूट फरोड है हमसे बड़ा कोई ताकत नहीं जिससे मैंने का ताकत कभी तकब्र है हुसन कभी सारी चीजों यानि जैसे आपने भी बताया कि बढ़ाई जहां पर इनसान को ये गुमंड ये गुरूर ये ख्याल ये गुमान उसके दिल में आ जाए जाएगा और क्या फिर हम बिलकुल भी अब ये भी तो हमें हुकम है कि अगर ला ने आपको कोई नेमत अता की है तो उसका इजहार होना चाहिए आपके आपके वजाओ काता से तो इस बार में कुछ बताईएगा बिसम लाह रर्रह्मान रर्हीम पहले तो मैं बताना चाहूंगा कि अगर ने इसको बेनामी से नाम और निशान आता फर्माया और इस दुनिया में खिलाफत औ नियाबत की शान आता फर्माया उसको हाथ पैर आता फर्माये अहसन तक्वीम की सूरत आता फर्मायी उसे इस दुनिया में खिलाफत औ नियाबत की शान आता फर्मायी तो अल्लह के इनाम और इकराम पर शुकर करना यह बंदे की शान है यह यह तकबर की जिद शुकर है यह शुकर है अच्छा, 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 और शुक्र, उसकी बहतीन सूरत अल्ला का शुक्र है इसलिए आखा करीम, हजूर अक्रम स्ट लगा मांगा, रबी जिदनी और मेरे इल्म में इजाफा फर्मा दे जब तक आप ये दौा मांगते रहेंगे, इल्म आपको नफ़ा देता रहेगा इसलिए कि मालूमात के इजाफे से अगर इनसान में तकब्र है, तो मालूमात के इजाफे से इल्म नहीं आता बल्के तकब्र आता है अच्छा इसलिए हम ये देखते हैं कि अल्ला ने जो इनाम और अक्राम आता किया उसका शुक्र अदा करेंगे तो इसका मतलब ये है कि आप में आज्ज़ है आप में इनकिसार है और आपको अल्ला तबारक बताला और आता फर्माएगा लेकिन इनसान का अल्मिया ये है कि झे जब हुस्न और जमाल आता है तो साथ में रएट भी लाता है अगर ताकट आती है तो साथ में इनसान को तकब्र और तकफाख्र का ताज भी पहना देता है इनसान के बाद अच्छी आवास आए तो वो अच्छा लहम भी तकब्र की सूरत अख्तियार कर जाता है जि इनसान को अच्छी अगर किसी को अच्छा फिजिकल स्ट्रक्चर मिल जाया ताकत आ जाये जिस्मानी ताकत आ जाया तो उस पर भी इनसान गुमेट करता है सबसे बढ़ कर जो इनसान को चीश तबाह बर्बात करती वो शोहरत है इस्बभार पर ज्यान चीश शोहरत बज़िए बाद वखका शोहरत लिए नाम बरी इनसान को तबाह बर्बात कर देती है और जब तकब्र की बात करते है 1965 तो मखलूक में सबसे पहले जिस गुनाह के जरीए ल्लाह की नाफरमानी की गई वो तकब्र था बिल्कुम ल्लाह तबारे को बतारा ने श्यातान को इबलीस को आजाजील था क्या शान इल्मी आता फरमाई और क्या शान जहुद आता फरमाया लेकिन जब उसके दिल में हसद और घुमन डाया इसराफील, अजाजील, अजराईल, मीकाईल अजराईल, वो था तो जिनात की नसल थे लेकिन मौली में मलाइका बन लिए उसको नाम अजाजील था फरिश्टों की निसमत से रखा गया लेकिन जब अल्ला की नाफर और उसका तकब्र मैं यहां पर नहीं बाताना चाहूंगा बिल मुकाबिल खुदा नहीं था वो खुदा को तो सजदा करता था वो खुदा की तो तस्विय और तहलील करता उसका तकब्र बिल मुकाबिल नभी था